जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक नई video में। आज की इस video में मैं आपको इंडिया के most wanted terrorist Hafiz Saeed के बारे में बताऊंगा। आपको इस video में इसकी पूरी कहानी पता चलेगी। तो इस समय ये video बनाने का वजह यह है क्योंकि अभी 19 नवंबर को ही hafiz saeed को 10 साल की जेल हुई है, तो इस वजह से ये काफ़ी न्यूज़ में है। तो जानते हैं कि आखिरकार hafiz saeed है कौन और ये इंडिया का most wanted terrorist कैसे बना। तो hafiz saeed एक यूएन डेजिग्नेटेड पाकिस्तानी टेररिस्ट है और ये को फाउंडर है Lashkar-e-Taiba का। ये चीफ है jamat-ud-dawah का, जो कि एक आतंकी संगठन है और ये दोनों आतंकी संगठन pakistan से ही ऑपरेट करते हैं। 1947 में इसका परिवार हिसार के हरियाणा में रहता था और जब बंटवारा हुआ तो बंटवारे के समय इसका परिवार यहाँ हिसार से लाहौर की तरफ जा रहा था। उस समय हुए दंगों में इसके परिवार के करीब 36 लोगों की जान चली गई। बाद में 1950 में इसका जन्म होता है सरगोधा में, वहीं से ही इसने तालीम हासिल की और उसके बाद इसने मास्टर्स किया इस्लामिक स्टडीज़ में सऊदी के एक यूनिवर्सिटी से। वहाँ पे इसे अपनी एकेडमिक परफॉर्मेंस के लिए गोल्ड मेडल भी दिया गया और वहीं इसकी मुलाकात हुई abdullah azzam से। abdullah azzam के साथ मिलकर इसने Lashkar-e-Taiba को खड़ा किया। इसको खड़ा करने में इसने हेल्प लिया pakistan की इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई का और उसके बाद ये दोनों ने Lashkar-e-Taiba को आगे बढ़ाया। अब्दुल्ला यूसुफ अज्जाम के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये फादर ऑफ ग्लोबल जिहाद कहा जाता है। पूरी दुनिया में जिहाद के लिए जितने भी आतंकी खड़े हुए हैं उन सबको खड़ा करने में कहीं ना कहीं abdullah azzam का हाथ जरूर रहा है। ये एक फ़लस्तीनी सुन्नी इस्लामिक स्कॉलर था और इसने अलकायदा को भी खड़ा किया था। इसे ओसामा बिन लादेन का टीचर और मेंटोर भी कहा जाता है। हालांकि अब ये जिंदा नहीं है। 1989 में पेशावर के कार बॉम्बिंग में इसकी जान चली गई थी। ऐसा माना जाता है कि इस हमले के पीछे मोसाद का हाथ था। हालांकि कुछ लोगों का कहना यह भी है कि इसे ओसामा बिन लादेन, बिन लादेन ने ही मरवा दिया था, पर ज़्यादातर जो सबूत हैं वो मोसाद के खिलाफ ही हैं। hafiz saeed का एक बेटा भी है जिसका नाम है talha saeed. talha saeed इस समय Lashkar-e-Taiba का सेकंड इन कमांड है। talha saeed पे 2019 में एक जानलेवा हमला हुआ था लाहौर में। Lashkar-e-Taiba की बयान माने तो इस हमले के पीछे रॉ था, मतलब इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी थी। 2001 में Parliament में attack हुआ, उसके बाद hafiz saeed का नाम आता है। hafiz saeed को pakistan दबाव में अरेस्ट कर लेता है, हालांकि बाद में इसे फिर छोड़ दिया जाता है। फिर 2006 में मुंबई में सीरियल बॉम्बिंग्स होती हैं जिसमें 200 से ज़्यादा लोगों की जान चली जाती है। फिर से hafiz saeed का नाम सामने आता है और hafiz saeed के खिलाफ काफ़ी सबूत पेश करता है इंडिया। उसके बाद इसे हाउस अरेस्ट किया जाता है। हालांकि इसे अगेन छोड़ दिया जाता है क्योंकि इसके खिलाफ जो सबूत होते हैं इंडिया के वो pakistan मानता नहीं है।
2008 में इंडिया पे एक बहुत बड़ा अटैक होता है, जिसे 26/11 मुंबई अटैक कहा जाता है। इस हमले में सैकड़ों इंडियंस की जान गई और इसमें कई फॉरेनर्स भी मारे गए। यह हमला इतना खतरनाक था कि करीब ये 60 घंटे तक चलता रहा। इस हमले में एक जिंदा आतंकी भी पकड़ा गया था जिसे, जिसका नाम कसाब था और जिसके वजह से pakistan के खिलाफ और pakistan के आईएसआई और hafiz saeed इन लोगों के खिलाफ कई सबूत हासिल हो गए थे। इसके बाद इंडिया ने यूएन पे प्रेशर बनाया कि jamat-ud-dawah और hafiz saeed को टेररिस्ट डेजिग्नेट किया जाए। यूएन ने सारे सबूतों को देखते हुए jamat-ud-dawah को एलईटी का एक फ्रंट डिक्लेयर किया और उसे एक आतंकी संगठन और इसको एक आतंकी डिक्लेयर किया। इसके बाद pakistan पे प्रेशर आया और 11 दिसंबर को 2008 को pakistan ने इसको हाउस अरेस्ट कर लिया। बाद में इसको छोड़ दिया गया और दोबारा सितंबर 2009 में फिर से इसको अरेस्ट किया। अक्टूबर 2009 को क्या होता है कि लाहौर में, लाहौर की एक हाई कोर्ट ने इसके खिलाफ सारे जितने केसेस थी वो सबको ख़त्म कर देती है और इसे फ्री कर देती है। लेकिन बाद में 2012 में जब यूएस की पूरी जांच इसमें पूरी हो जाती है, क्योंकि डेविड हेडली भी पकड़ा जा चुका था, तो डेविड हेडली ने इसके खिलाफ सारे सबूत बताता है, डेविड हेडली पूरी कहानी बताता है, तो यूएस भी इसमें 10 मिलियन यूएस डॉलर की बाउंटी अनाउंस करता है, क्योंकि यूएस के भी कई नागरिक मारे गए थे 26/11 हमले में। हालांकि ये एक दिखावा था, क्योंकि hafiz saeed खुलेआम pakistan में रैलियां करता है, घूमता है फिरता है, तो ये जो बाउंटी डिक्लेयर की गई थी ये बस दुनिया को एक मैसेज देना था कि हाँ यूएस आतंकवाद के खिलाफ पूरी दुनिया में लड़ रहा है। 2019 को इसके जो इसका संगठन है jamat-ud-dawah, उसके खिलाफ 23 केसेस फाइल कर, करती है counter terrorism department of Pakistan under anti terrorism act of Pakistan. और अगर काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की बात माने तो ये जो इसका jamat-ud-dawah फ्रंट है, इस फ्रंट को ये यूज करता है कई सारे एनजीओ से पैसा कलेक्ट करने में। ये इस्लाम के नाम पे चंदा इकट्ठा करता है पूरे pakistan से और फिर उसको कलेक्ट करके उसे यूज करता है यहाँ कश्मीर में जितने भी आतंकी हमले होते हैं उसको फंड करने में, और पूरी दुनिया में ये टेरर फाइनेंसिंग करता है। बाद में 17 जुलाई को इसे अरेस्ट कर लिया जाता है। 11 दिसंबर 2019 को pakistan की एंटी टेररिज्म कोर्ट इसे दोषी साबित करती है और फरवरी 2020 में इसे 5 साल की सज़ा हो जाती है। अगर आपको लगता है कि ये सब करके pakistan अपने आप को एक अच्छा मुल्क साबित करना चाहता है तो जी हाँ, आपको सही लगता है। pakistan बिल्कुल भी किसी आतंकी या आतंकी संगठन के खिलाफ नहीं है जब तक कि वो pakistan के खिलाफ ना हो। अभी ये हुआ है कि इसको फिर से 10 साल की सज़ा हुई है। इसके साथ में इसके दो और इम्पोर्टेंट साथियों को सज़ा हुई है, जिसमें एक इसका ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है जिसका नाम याहिया मुजाहिद है, उसे भी सज़ा हुई है। तो ये सब pakistan इसलिए कर रहा है क्योंकि pakistan के ऊपर इसमें एफ ए टी एफ का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है। pakistan पहले से ही ग्रे लिस्ट में है, वो ब्लैक लिस्ट में नहीं जाना चाहता है, क्योंकि एक बार ब्लैक लिस्ट में चला जाता है तो pakistan की हालत और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। तो pakistan ये सब पूरी दुनिया को दिखाने के लिए कर रहा है कि देखिए हम आतंकवाद के खिलाफ हैं, हम एक टेरर स्पॉन्सर स्टेट नहीं हैं। तो बिल्कुल भी अगर आपको ज़रा सा भी शक है कि नहीं pakistan एक रिस्पॉन्सिबल मुल्क है और वो आतंकियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करता है, तो आपको ये video देख, ये है pakistan के आतंकी hafiz saeed का लश्कर। आप देखिए इसको किस तरीके से एस यू वीज़ में बैठा के ले जाया जा रहा है। इसको pakistan army या pakistan के रेंजर्स इसको एस्कॉर्ट करते हैं। क्या दुनिया के किसी मुल्क में एक यूएन डेजिग्नेटेड terrorist को इस तरीके से सुरक्षा दी जाती है? pakistan का hafiz saeed को अरेस्ट करने का कोई बहुत बड़ा मतलब नहीं निकलता है। hafiz saeed को अगर इंडिया को बदला लेना hafiz saeed से, तो इसे जान से ही मारना होगा। इसको वहाँ पे अरेस्ट करवाने का कोई मतलब है नहीं। ये वहाँ पूरी तरीके से वहाँ उनकी जेलों में एंजॉय करता है और वहीं से ये सारे काम जितने भी आतंकी काम हैं उन सबको ये ऑपरेट करता है। अपने jamat-ud-dawah को भी, Lashkar-e-Taiba को, ये सबको वहीं से ऑपरेट करता है। तो ये video यहीं तक थी, मिलते हैं आपसे अगले video में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।